हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे Western Blotting टेक्निक के बारे में। Western Blotting टेक्निक का जो यूज़ है वो प्रोटीन डिटेक्शन के लिए किया जाता है। अभी हमने जो सदर्न Blotting टेक्निक्स में डिस्कस किया है उसको हमने देखा है कि वो डीएनए को एनालिसिस करने के लिए किया जाता है, जबकि आपका जो Western Blotting टेक्निक है उसमें कहीं ना कहीं जो है प्रोटीन को डिटेक्ट या प्रोटीन को एनालाइज किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर जैसे सदर्न Blotting टेक्निक जो है या नदन, नदर्न Blotting टेक्निक आप लोगों के सिलेबस में नहीं है, लेकिन सदर्न Blotting और जो नदर्न Blotting है ये दोनों ही टेक्निक्स के जो नेम हैं ये उनके साइंटिस्ट के नेम पे है, जबकि Western Blotting टेक्निक जो है वो ऐसे किसी नेम पे बेस नहीं है। यहाँ पर इसके जो डिस्कस किया था या इसको डिस्कवरी किया था, described by, it's not described by, discovered by, है ना, डिस्कवर्ड बाय हैरी टॉबिन। इसको हैरी टॉबिन ने 1979 में डिस्कवर किया था और डब्ल्यू नील बर्नेट ने इसको ये नाम दिया था। ठीक है, हैरी टॉबिन ने इसको डिस्कवर किया था और इसको और इम्प्रूव्ड में वे में इसको जो है बर्नेट ने इसको इम्प्लीमेंट किया और इसको फाइनल नाम भी उन्होंने ही दिया था। ठीक है, यहाँ पर हम कहते हैं कि हम इसको किस, हम में, हम इसमें क्या डिटेक्ट करते हैं, हम इसमें प्रोटीन को डिटेक्ट करते हैं मेनली। ठीक है, तो इसमें क्या है कि सपोज that कि जैसे आपके पास कोई सेल है, कोई बैक्टीरियल सेल कल्चर है या कोई भी फंगल सेल कल्चर है या कोई भी अदर ऐसी सेलुलर पार्ट है, तो आप ये देखना चाहते हैं कि क्या इसने वो प्रोटीन, ये सेल में वो कैपेबिलिटी है कि ये वो प्रोटीन बनाती है या इसकी सेल के अंदर वो प्रोटीन है या नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर हम जो है वो प्रोटीन को ढूंढने के लिए हम क्या करते हैं कि हम ये मेथड इंप्लीमेंट करते हैं। <clears throat> इसमें हम सबसे पहले जो सेल मेम्ब्रेन है उसको डाइजेस्ट करते हैं। जैसे हमारे पास जो है कोई बैक्टीरियल कल्चर है, ठीक है, उस बैक्टीरियल कल्चर की जो जो हम ये देखना चाह रहे हैं कि उस कल्चर में बैक्टीरिया ने प्रॉपर वो प्रोटीन जो हम चाह रहे हैं वो आ, दिया है, सिक्रेट किया है, नहीं किया है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हम उसके उस बैक्टीरियल सेल मेम्ब्रेन को पहले डिसरप्ट करते हैं with the help of detergent. ठीक है, उसके बाद हम जो है उस बैक्टीरियल कल्चर को सेंट्रीफ्यूज कर लेते हैं और सेंट्रीफ्यूज से जो सेल डेब्रीज है वो तो नीचे बैठ जाती हैं, सेटल डाउन हो जाती हैं, लेकिन जो प्रोटीन है वो एज ए सुपरनेटेंट जो है प्रेजेंट होता है। तो प्रोटीन जो होता है वो सुपरनेटेंट यानी ऊपर जो लिक्विड आ जाता है उसमें वो प्रोटीन प्रेजेंट होता है और उसमें से हमें वो एनालाइज करना है। <clears throat> सबसे पहले हमें जो है यहाँ पर आ, ये जो है जेल, इसके लिए हमारे पास जो है प्रोटीन जो सुपरनेटेंट में इकट्ठा हुआ है वो बहुत तरीके के प्रोटीन होंगे। ठीक है, तो हमें जो प्रोटीन चाहिए क्या वो है कि नहीं है ये हमें पता लगाना है। ठीक है, तो हमारे पास सबसे पहले इसमें हम Gel Electrophoresis इंप्लीमेंट करते हैं। अभी तक हमने सदर्न Blotting टेक्निक में जो है या अलीजा में भी नहीं सॉरी सदर्न Blotting टेक्निक के अंदर हमने देखा कि हमने Gel Electrophoresis किया, वहां पर मैंने आपको Gel Electrophoresis पूरा समझा दिया है कि वो एक प्लेट होती है, उसमें हम polyacrylamide जेल डालते हैं और कॉम्ब को उसमें फिट करते हैं। अगर नहीं भी आपको यहाँ समझ में आ रहा तो एक बार आप सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक पे चले जाइए, वहाँ मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि सबसे पहले इस प्रोटीन का जो सैंपल है, मिक्सचर है, इसको हम सेपरेट आउट करते हैं और सेपरेट के लिए जो इलेक्ट्रोफोरेसिस मेथड हम लगाते हैं उसके लिए कौन सा जेल यूज करते हैं, sodium dodecyl sulphate polyacrylamide gel, ठीक है। एसडीएस पेज भी इसको हम बोलते हैं, sodium dodecyl sulphate polyacrylamide gel electrophoresis, ठीक है। तो इसको एसडीएस पेज टेक्निक भी कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर इसको मैं यहाँ बना देती हूँ। तो यहाँ पर हमने क्या किया है कि ये जो polyacrylamide जेल है उसमें हमने क्या किया है कि ये polyacrylamide जेल जो है, no sorry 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 polyacrylamide gel पूरा नाम नहीं है इसका, एसडीएस पेज जो इलेक्ट्रोफोरेसिस है उसको हम तैयार करते हैं। और यहाँ पर अब जो है इस, ये ध्यान रखिएगा कि सोडियम डोडिसाइल सल्फेट से जब प्रोटीन रिएक्ट करता है, मतलब कि जब हमारे पास जो सैंपल है, देखिए जब हमारे पास ये Gel Electrophoresis की प्लेट है, इसमें जब हमने एसडीएस पेज डाला, एसडीएस पेज मतलब कि sodium dodecyl sulphate polyacrylamide gel gel जब हमने डाला और कॉम्ब रखा और फिर जब वो सॉलिड हुआ तो हमने कॉम्ब हटा लिया। अब यहाँ पर ये जो जेल बन गया है ये एसडीएस पेज कहलाएगा। अब हम इसमें क्या करेंगे कि हम जो है इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक चीज है कि एसडीएच यानी सोडियम डोडेसाइल सल्फेट जो होता है वो क्या करता है, प्रोटीन को नेगेटिवली चार्ज कर देता है। Sodium dodecyl sulphate become the protein, became the protein negatively charge, ठीक है। जो सोडियम डोडेसाइल सल्फेट होता है वो प्रोटीन को नेगेटिवली चार्ज कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर नेगेटिवली चार्ज कर देगा तो क्या हो जाएगा कि प्रोटीन नेगेटिवली चार्ज से किस तरफ मूव होंगे, पॉजिटिव चार्ज की तरफ, ठीक है। तो यहीं पर यहाँ पर मैंने लिखा है after electric field applied the protein move from negative to the positive pole या पॉजिटिव फील्ड। समझ में आ गया। अब यहाँ पर क्या करना है हमको कि ये जो हमारे पास जो प्रोटीन सेपरेट हो गया है, लेकिन हमें इसमें अपना वो ढूंढना है कि हमारा वाला प्रोटीन है या नहीं है। सपोज हम इंसुलिन ढूंढ रहे हैं तो क्या इसमें इंसुलिन है या नहीं है, ये चीज़ हमें खास तौर से देखनी है। तो इसके लिए हम इस जेल को हम ट्रांसफर करेंगे मेम्ब्रेन पे, ठीक है। तो इस अब हम बात करते हैं ट्रांसफरिंग मेथड की। जेल टू मेम्ब्रेन पे हम इस प्रोटीन को, इस प्रोटीन सेपरेटेड प्रोटीन को ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। इसके लिए जो हम मेम्ब्रेन लेते हैं वो मेम्ब्रेन है पॉलीविनाइलिडीन डाइफ्लोराइड, PVDF, पॉलीविनाइलिडीन डाइफ्लोराइड मेम्ब्रेन या नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन को लिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर इस मेम्ब्रेन, ये जो पीवीडीएफ मेम्ब्रेन या नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन के ऊपर हमारे प्रोटीन को शिफ्ट करने के लिए हम दो टेक्निक्स अप्लाई करते हैं, इलेक्ट्रोफोरेटिक मेथड या सैंडविच टेक्निक। इलेक्ट्रोफोरेटिक मेथड चूंकि नाम से ही बता रहा है कि हम एक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर रहे हैं, इसमें हम सबसे पहले क्या करते हैं कि एक जो, अ, ऐसी <coughs> इसमें इलेक्ट्रोड्स को अप्लाई किया जाता है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एक तरफ और नेगेटिव इलेक्ट्रोड एक तरफ। यहाँ पर जेल जो हमारा ये polyacrylamide S D S PAGE वाला जो जेल है वो रखा जाता है, इसके ऊपर मेम्ब्रेन, और ये पूरा हम किया जा करते हैं स्पेसिफिक बफर सॉल्यूशन में। और जब इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाता है तो यहाँ पर जो जेल से जो मूवमेंट है, क्योंकि हमने कहा कि प्रोटीन नेगेटिवली चार्ज हो गया है तो यहाँ पर <coughs> सॉरी ये पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूव हो गया। अब यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने के बाद ये जेल से मेम्ब्रेन की तरफ with the help of buffer solution move कर जाता है, ठीक है। यह हुआ एक इलेक्ट्रोफोरेटिक मेथड। एक है सैंडविच मेथड। सैंडविच मेथड के अंदर यहाँ पर हम इस तरीके का एक सेटअप बिठाते हैं जिसमें हम ये, ये जो सेटअप है पूरा हम इसमें ट्रांसफर बफर जो है यानी मैथेनॉल को यूज करते हैं। उसके बाद सबसे पहले इस पूरे सेटअप में सबसे नीचे हम रखते हैं स्पॉन्ज, फिर फिल्टर पेपर, फिर हमारा वही एस डी एस पेज यानी वो वाला जेल, फिर उसके बाद मेम्ब्रेन, जो हमारी मेम्ब्रेन है हमारी PVDF membrane, polyvinylidene difluoride membrane, और उसके बाद filter paper and finally sponge. यहाँ पर जो स्पॉन्ज का काम है, स्पॉन्ज प्रॉपर प्रेशर अप्लाई करती है ताकि ये सेटअप जो है वो गड़बड़ाए ना। फिल्टर पेपर यहाँ यूज किया गया है। फिल्टर पेपर एक यूनिफॉर्मिटी फ्लो बना रहे इसके लिए अप्लाई किया जाता है। जो ये मैथेनॉल है, मैथेनॉल बफर इस जेल से इस मेम्ब्रेन तक का जो प्रोटीन है उसको क्या करती है, उस तक को जो है प्रॉपर पहुंचाने में हेल्प करती है। यानी कि जो मैथेनॉल बफर है वो जेल से प्रोटीन जब मेम्ब्रेन पे शिफ्ट करती है तो मेम्ब्रेन के थ्रू उसकी बाइंडिंग अच्छी करा देती है। यानी कि मैथेनॉल प्रोटीन बाइंडिंग में हेल्प करता है और मेम्ब्रेन से उस प्रोटीन को चिपकाता है, ठीक है। अब यहाँ पर ये काम हो गया है। ये जो है कैपिलरी एक्शन से धीरे धीरे इस ट्रांसफर बफर के थ्रू इस मेम्ब्रेन में जो है जेल से ट्रांसफर हो जाएगा आपका protein. Now come to the अब जो है मैं इस मेम्ब्रेन को पूरा यहाँ डिनोट करती हूँ, ठीक है। इस मेम्ब्रेन को मैं यहाँ ब्लू कलर से बना रही हूँ और ये देखिए ये एक मेम्ब्रेन बन गई है, ठीक है। यहाँ पर इस मेम्ब्रेन में ये प्रोटीन आ गया है, ठीक, ऐसा हम मानते हैं। चलिए प्रोटीन आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या किया जाता है कि ब्लॉकिंग एजेंट्स अप्लाई किए जाते हैं। ब्लॉकिंग एजेंट्स क्यों करने हैं अप्लाई, उससे पहले एक बात मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर जब प्रोटीन आ गया है तो प्रोटीन एक तरीके का antigen ही होता है, या आप antibody भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर हम उस प्रोटीन को एज ए antigen ट्रीट करते हुए अभी यहाँ पर हम antibody प्रॉबिंग करेंगे, यानी antibody को अप्लाई करेंगे। लेकिन antibody की एफिनिटी इस मेम्ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छी होती है, इसीलिए यानी कि वो प्रोटीन को छोड़ के मेम्ब्रेन से भी चिपकने लगते हैं। तो यहाँ पर ये काम किया जाता है कि मेम्ब्रेन को पहले मेम्ब्रेन को ब्लॉक कर दिया जाता है किसी भी इस तरीके के एजेंट से, ताकि मेम्ब्रेन जो है वो पूरी तरीके से ब्लॉक हो जाए, ठीक है। इसके लिए हम बोविन सीरम एल्बुमिन यूज करते हैं या नॉन फैट मिल्क भी यूज किया जाता है, ठीक है। यानी कि प्रोटीन को छोड़ के सारे स्पेसेस को हम ब्लॉक कर देते हैं ताकि antibody हर जगह ना उलझ के रह जाए, जिसकी वजह से अगर प्रोटीन हर कहीं जाके अटैच हो जाएगा तो हमें फॉल्स रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम bovine serum albumin, mild detergent agents और कुछ नॉन फैट मिल्क को यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सपोज मैंने ब्लॉकिंग करा दी है, यहाँ पर ये मेरा मिल्क, यहाँ पर ये मेरा प्रोटीन है, ठीक है, ठीक, ब्लैक कलर से मैंने प्रोटीन को दिखा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर हम antibody प्रॉबिंग करते हैं, यानी कि अब हम इसमें एंटीबॉडीज को इनोकुलेट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो एंटीबॉडीज हैं वो मैंने लैब में प्रिपेयर की हुई हैं, यानी साइंटिस्ट उस प्रोटीन, इंसुलिन प्रोटीन के लिए जो है एंटीबॉडीज जो कि इंसुलिन से अटैच हो सके वो वाली प्रोटीन ढूंढते हैं और वो वाली प्रोटीन से, ठीक है, जो यहाँ पर डाल देते हैं, ठीक है। अब जरूरी तो नहीं है कि ये सारा प्रोटीन इंसुलिन ही हुआ, ठीक, अलग अलग तरीके के प्रोटीन होंगे, लेकिन एंटीबॉडीज जो इंसुलिन के अकॉर्डिंग बनाई गई हैं वो जाके इंसुलिन पे चिपक जाएंगी। इंसुलिन हमने यहाँ एग्जाम्पल लिया है। अब यहाँ पर हम वॉशिंग करेंगे, वॉशिंग बफर की हेल्प से, ठीक है। वॉशिंग बफर जो होता है वो अनरिमूव, मतलब कि बहुत सारी जो ऐसी होंगी जो ऐसे ही फिर रही होंगी, यानी कि वो जो नॉन कॉन्जुगेटेड होंगी या नॉन अटैच्ड होंगी, वो यहाँ पर जो है उस प्लेट पे, मतलब उस मेम्ब्रेन पे बची होंगी, उनको हम वॉश आउट कर देते हैं with the help of buffer. अब यहाँ पर हम सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो कि एंजाइम लिंक्ड होती हैं, यानी कि सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो कि एंजाइम लिंक्ड होती हैं उनको हम अटैच करवाते हैं, ठीक है। ये सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो है वो प्राइमरी antibody के अकॉर्डिंग बनाई जाती हैं, ठीक है।
तो ये सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो हैं, सॉरी मैं इसको ब्लैक कलर से बना रही थी, ठीक है, सेकेंडरी एंटीबॉडीज को जब हम इंट्रोड्यूस करते हैं तो ये सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो होंगी वो आपकी क्या होंगी कि वो आपका एंजाइम लिंक्ड होंगी, ये एंजाइम लिंक्ड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेकेंडरी एंटीबॉडीज हैं या लेबल्ड सेकेंडरी एंटीबॉडीज हैं, उन एंजाइम लिंक्ड सेकेंडरी एंटीबॉडीज को हम इस मेम्ब्रेन पे इंट्रोड्यूस कराएंगे। अब ये जो मेम्ब्रेन है इस प्रोटीन से जो प्राइमरी एंटीबॉडीज अटैच हुई हैं उनसे जाके वो सेकेंडरी एंटीबॉडीज अटैच हो जाएंगी। यहाँ पर एंजाइम लिंक्ड है। याद करिए अलीजा टेक्निक के अंदर हमने क्या किया था, अलीजा टेक्निक के अंदर हमने एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडीज के ऊपर क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डाले थे, ठीक है। तो यहाँ पर अब जो है, अच्छा एक और चीज कि यहाँ पर जो सेकेंडरी एंटीबॉडीज है उनको एक और नाम दिया जाता है, वो कहलाता है रिपोर्टर, ठीक है, उन्हें हम रिपोर्टर्स भी बोलते हैं। अब यहाँ पर क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट ऐड किए जाते हैं। याद करिए अलीजा में हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज जो एंजाइम है, हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज जो एंजाइम है उसके लिए क्रोमोजेनिक सब्सटेंस क्या था, TMB, tetra methyl benzidine, tetra methyl benzidine, ठीक है, टेट्रामिथाइल बेंजिडीन, ठीक है। अब यहां पर सपोज दैट कि जब हम क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट ऐड करेंगे तो क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट जैसे ही ऐड करेंगे, ये जैसे ये मैंने क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट ऐड कर दिया, ठीक है, ये क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट मैंने ऐड कर दिया, तो यहां पर क्या हो जाएगा, जैसे ही ये क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट ऐड किया जाता है वैसे ही कलर रिएक्शन आने लगती है, ठीक है, कलर रिएक्शन आने लगती है, ठीक है, जिसको हम यहाँ पर फ्लोरोसेंस के थ्रू जो है ढंग से डिटेक्ट करते हैं कि कितना कलर रिएक्शन, कलर इंटेंसिटी आया है, और फाइनली हम उसको, अ, जो है, अ, ढंग से, अ, उसकी इंटेंसिटी और एंटीबॉडीज और प्रोटीन का ग्राफ बनाते हैं, जिससे हमें प्रोटीन सही मात्रा में डिटेक्ट होता है कि कितना अमाउंट में प्रोटीन मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा Western Blotting जो है कंप्लीट होता है। देखते हैं एक बार फाइनली हमने क्या किया है, एक बार सम अप कर लेते हैं कि हमने क्या किया है। जिस सेल से हमको प्रोटीन निकालना है वो सेल, यानी जिसमें हमें प्रोटीन को एनालाइज करना है, उस सेल को हम डिटर्जेंट से डाइजेस्ट कर लेते हैं, सेंट्रीफ्यूज करके सुपरनेटेंट कलेक्ट करते हैं। देन हम जो है जेल जो है एस डी एस पेज जो है वो अप्लाई करते हैं। देन फिर हम उस जेल को, जेल से प्रोटीन मेम्ब्रेन पे ट्रांसफर करते हैं। देन मेम्ब्रेन का नाम है that is the nitrocellulose and the polyvinylidene difluoride. यहाँ पर ये जो मेम्ब्रेन है इसमें दो तरीके की टेक्निक से ट्रांसफर किया जा सकता है, electrophoretic and the sandwich technique. Electrophoretic technique जो है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाता है एंड सैंडविच मेथड में इस तरीके का सेटअप बिठा के जो है मेम्ब्रेन ट्रांस मेम्ब्रेन में प्रोटीन ट्रांसफर करते हैं। Then we apply the blocking agent ताकि मेम्ब्रेन ब्लॉक हो जाए और मेम्ब्रेन के ऊपर antibody हर कहीं जाके अटैच ना हो, वो सीधे antibody जो है वो सीधे प्रोटीन के साथ ही अटैचमेंट हो। उसके बाद antibody प्रॉबिंग करते हैं, प्राइमरी एंटीबॉडीज को ट्रीट करते हैं, देन फिर वॉशिंग एंड देन फिर सेकेंडरी लेबल्ड एंटीबॉडीज जो होते हैं हमारे, जो कि एंजाइम लिंक्ड होते हैं, उनके साथ रिएक्ट करते हैं। Then add the chromogenic substrate, हूबहू बिल्कुल एलिजा जैसा। देन फिर यहाँ पर हम क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट जब ऐड करते हैं तो वहाँ पर कलर रिएक्शन अगर आई है, दैट मीन्स कि यहाँ पर आपका जो प्रोटीन आप चाह रहे हैं वो प्रोटीन प्रेजेंट है। तो यहाँ पर Western Blotting टेक्निक कंप्लीट होता है। इसका एप्लीकेशन ये है कि ये प्रोटीन, खासतौर से प्रोटीन को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है। यहाँ पर न्यूक्लिक एसिड को भी डिटेक्ट किया जाता है with the help of southern blotting, लेकिन फिर न्यूक्लिक एसिड से प्रोटीन बना के फिर Western Blotting पे डाला जाता है कि हमारा जो न्यूक्लिक एसिड है क्या वो वो प्रोटीन रिप्रेजेंट कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो फाइनली अब यहाँ पर हमारा ब्लोटिंग, Western Blotting कंप्लीट होता है। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है you can ask me in the comment section, otherwise पढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.